हेलो स्टूडेंट्स, हिंदी माध्यम से पढ़ाई करने वाले बारहवीं भौतिकी के विद्यार्थियों के लिए मैं Abhay Kumar अध्याय सिक्स, Chapter 6, विद्युत चुंबकीय प्रेरण Electromagnetic Induction का भाग एक को डिस्कस करने जा रहा हूं। इस वीडियो का टॉपिक्स हैं चुंबकीय फ्लक्स, विद्युत चुंबकीय प्रेरण की परिभाषा जो कि फैराडे तथा हेनरी के प्रयोगों पर प्रयोगों के निष्कर्ष पर आधारित है, तथा फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के दो महत्वपूर्ण नियम जिसे बारहवीं बोर्ड की परीक्षाओं में लघुत्तरीय प्रश्न, दो अंक के प्रश्न के रूप में पूछा जाता है। तो सबसे पहले शुरू किया जाए, इस वीडियो की शुरुआत की जाए चुंबकीय फ्लक्स से, Magnetic Flux. फ्लक्स का मतलब होता है प्रवाह या बहाव। किस चीज़ का प्रवाह? चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं का प्रवाह। चुंबकीय क्षेत्र में स्थित किसी तल या पृष्ठ से होकर, सतह से होकर, सरफेस से होकर गुजरने वाले चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या को उस तल से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स कहा जाता है। अर्थात चुंबकीय फ्लक्स चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की माप है जो चुंबकीय क्षेत्र में स्थित किसी तल से होकर गुजरती है। अब इस परिभाषा को आप लोग नोट कर लें। चुंबकीय फ्लक्स को अंग्रेजी में Magnetic Flux कहा जाता है, Magnetic Flux, और इसे हम परिभाषित कर सकते हैं चुंबकीय क्षेत्र में स्थित चुंबकीय क्षेत्र में स्थित किसी तल से होकर उसके लंबवत गुजरने वाली, उस तल के लंबवत गुजरने वाली चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या। किसी तल से होकर उसके लंबवत, तल के लंबवत दिशा में उसके लंबवत गुजरने वाले गुजरने वाले चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या को चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या को उस तल से संबद्ध, उस तल से संबद्ध, उस तल से लिंक्ड, जुड़ा हुआ, संबद्ध का मतलब जुड़ा हुआ चुंबकीय फ्लक्स कहा जाता है। चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या को उस तल से संबद्ध, उस तल से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स कहा जाता है। अब यह देखना है कि चुंबकीय फ्लक्स अदिश राशि है या सदिश राशि है। तो चुंबकीय फ्लक्स एक सदिश राशि है जिसे हम गणितीय रूप में दो सदिश राशियों चुंबकीय क्षेत्र तथा क्षेत्र सदिश, वह क्षेत्र सदिश उस तल के पृष्ठ के लंबवत डाले गए अभिलंब की दिशा में होगा। किसी तल के पृष्ठ के लंबवत बाहर की ओर डाला गया अभिलंब एक सदिश को निरूपित करता है। अगर कोई तल है या कोई क्षेत्रफल है, मान लिया कोई क्षेत्रफल है वन तल के रूप में जिसका एरिया कितना है, ए है, और उस क्षेत्रफल के पृष्ठ के लंबवत बाहर की ओर डाले गए डाले गए डाला गया अभिलंब की दिशा में एक सदिश निरूपित होता है जिसे क्षेत्र सदिश कहा जाता है, अंग्रेजी में एरिया वेक्टर। तो गणितीय रूप से चुंबकीय फ्लक्स को हम परिभाषित कर सकते हैं कि किसी तल के क्षेत्रफल से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स चुंबकीय क्षेत्र तथा क्षेत्र सदिश, जो कि उस क्षेत्रफल के सतह के तल के लंबवत बाहर की ओर, उसके पृष्ठ के लंबवत बाहर की ओर डाले गए अभिलंब की दिशा में होगा।
तो किसी क्षेत्रफल के कोई एरिया है, अगर सपोज किया जाए कि एरिया ये है, तो एरिया के पृष्ठ के लंबवत बाहर की ओर दिशा में, बाहर की ओर, बाहर की दिशा में उस, उसके पृष्ठ के लंबवत बाहर की ओर अगर एक अभिलंब खींचा जाए तो उस दिशा में एक सदिश रूपित होता है जिसे क्षेत्र सदिश कहते हैं। तो क्षेत्र सदिश, तो चुंबकीय फ्लक्स क्या होगा? चुंबकीय किसी क्षेत्रफल से या किसी बंद तल के क्षेत्रफल जिसका मान अगर ए हो तो उससे संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स चुंबकीय क्षेत्र तथा क्षेत्र सदिश का अदिश गुणन के बराबर होता है। इसलिए चुंबकीय फ्लक्स अदिश राशि है, क्योंकि यह दो सदिशों चुंबकीय क्षेत्र बी वेक्टर तथा क्षेत्र सदिश ए वेक्टर का अदिश गुणन के बराबर होता है। तो चुंबकीय फ्लक्स अदिश राशि है, इसका संकेत होता है फाई बी, संकेत फाई होता है और बी संकेत होता है चूंकि चुंबकीय क्षेत्र का, इसलिए फाई देकर के सफिक्स में बी लिखा जाता है चुंबकीय फ्लक्स का संकेत के लिए। तो चुंबकीय फ्लक्स एक अदिश राशि है, एक अदिश राशि है और इसका संकेत, चुंबकीय फ्लक्स का संकेत फाई बी होता है। और गणितीय रूप से ऐसे तो चुंबकीय फ्लक्स को डिफाइन किया गया किसी तल से, किसी तल से होकर चुंबकीय क्षेत्र के किसी तल से होकर, चुंबकीय क्षेत्र में स्थित किसी तल से होकर उस तल के लंबवत गुजरने वाले चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या को उस तल से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स कहा जाता है। लेकिन गणितीय रूप से चुंबकीय फ्लक्स को हम डिफाइन कर सकते हैं। कोई क्षेत्रफल अगर ए है तो उससे संबद्ध जो चुंबकीय फ्लक्स होगा, कोई एरिया ए है, स्मॉल ए कैपिटल ए, उससे संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स चुंबकीय क्षेत्र तथा क्षेत्र सदिश का अदिश गुणन के बराबर होता है। तो चुंबकीय फ्लक्स का संकेत हो गया फाई बी सब, और यह बराबर होता है किसके? यह फाई बी बराबर होता है बी वेक्टर चुंबकीय क्षेत्र तथा क्षेत्र सदिश ए वेक्टर का अदिश गुणन के बराबर होता है। यह इसका सूत्र हो गया। चुंबकीय फ्लक्स को भी कभी-कभी लघु उत्तरीय प्रश्न में पूछा जाता है कि चुंबकीय फ्लक्स क्या है, चुंबकीय फ्लक्स की परिभाषा दें तथा इसके सूत्र को लिखें या इसके एसआई मात्रक तथा बीमीय सूत्र को लिखें। तो इसे भी लघु उत्तरीय प्रश्न में पूछा जाता है या ऑब्जेक्टिव भी बन सकता है। लघु मल्टीपल चॉइस वस्तुनिष्ठ प्रश्न भी इस पर आधारित हो सकता है कि चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक होता है। चार विकल्प रहेगा, उसमें से एक सही ऑप्शन होगा। चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक वेबर होता है, टेस्ला मीटर स्क्वायर या वेबर, चार ऑप्शन में एक सही होगा। तो चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक पर आधारित भी लघु उत्तरीय प्रश्न, ऑब्जेक्टिव प्रश्न, सॉरी ऑब्जेक्टिव प्रश्न हो सकता है और लघु उत्तरीय प्रश्न इस पर आधारित हो सकता है कि चुंबकीय फ्लक्स क्या है, इसके सूत्र को लिखें या इसके मात्रक तथा विमीय सूत्र को लिखें। तो इसका सूत्र हो जाएगा चुंबकीय flux phi B equal to चुंबकीय क्षेत्र तथा चुंबकीय क्षेत्र तथा क्षेत्र सदिश ए वेक्टर का अदिश गुणन के बराबर हो गया B vector dot A vector equal to. अब यहाँ पर दोनों का अदिश गुणन है इसलिए चुंबकीय क्षेत्र भी सदिश राशि है, क्षेत्रफल सदिश भी, क्षेत्र सदिश भी सदिश राशि है, दोनों का अदिश गुणन है इसलिए इस सदिश गुणन को लिखा जा सकता है अदिश गुणन का सूत्र से बी वेक्टर का बी सदिश का मापांक, ए सदिश का मापांक तथा दोनों के बीच का कोण की कोज्या का गुणनफल कॉस थीटा। तो ये हो जाएगा बी ए कॉस थीटा, यही इसका सूत्र है चुंबकीय फ्लक्स का, बी ए कॉस थीटा। और हमने शुरू में डिफाइन किया कि चुंबकीय क्षेत्र में स्थित किसी तल से होकर उसके लंबवत गुजरने वाली चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या को चुंबकीय फ्लक्स कहा जाता है। तो मान लिया कि ये कोई तल है, यह कोई तल है, क्लोज सरफेस है, बंद तल है, और बंद तल का एरिया हम मान लेते हैं, सपोज करते हैं इस बंद तल का एरिया ये है और इसे गुजरने वाली चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या, ये देखिए चुंबकीय क्षेत्र रेखा जो कि इस बंद तल के इस बंद तल इस बंद तल के लंबवत ये चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं गुजर रही हैं और यह बंद तल चुंबकीय क्षेत्र बी, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बाईं ओर से दाईं ओर दर्शाया गया है। चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को नॉर्थ से साउथ की ओर निरूपित करते हैं, तो ये लेफ्ट साइड से राइट साइड में, और इसके लंबवत एरिया रखा गया है। तो इस एरिया से चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में, इस एरिया से एरिया के लंबवत चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ गुजरेंगी। तो ये सभी चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ हैं, इसी को क्या कहा जाता है, चुंबकीय फ्लक्स, चुंबकीय फ्लक्स या चुंबकीय बहाव कहा जाता है। फ्लक्स का अर्थ होता है बहाव, चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं का बहाव। तो इस क्षेत्रफल ए से या कोई तल है जिसका क्षेत्रफल कितना है, कोई क्लोज माने कोई बंद तल है जिसका एरिया ये है और यह एरिया चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत रखा गया है। तो इस एरिया के एरिया के लंबवत, इस इस तल के लंबवत चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में गुजरने वाली चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या, ये सभी चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ हैं, इन्हें चुंबकीय फ्लक्स कहा जाता है। ये चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ हैं, इन्हें चुंबकीय फ्लक्स कहा जाता है। ये चित्र एक हो गया। और यहाँ पर क्षेत्र सदिश को दर्शाने के लिए एक अन्य चित्र दो का उपयोग किया जाए। यहाँ पर एक और इसी बंतल को यहाँ दर्शाया गया है जिसका एरिया क्षेत्रफल कितना है, ये है, और चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बाईं ओर से दाईं ओर दर्शाई गई है, उत्तर दिशा से दक्षिण दिशा की ओर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा दर्शाई जाती है। अब यहाँ पर इस एरिया पर, एरिया के पृष्ठ पर डाला गया, इस एरिया के सतह पर पृष्ठ पर डाला गया अभिलंब, सपोज किया जाए कि यहाँ से इसके पृष्ठ पर अभिलंब एक बाहर की ओर लंब डाला जाता है, ये बाहर की ओर लंब सपोज करते हैं कि इस बंद तल के अंदर कोई बिंदु ओ है, तो इस बिंदु से इसके सतह के लंबवत बाहर की ओर अभिलंब डाला जाता है, सतह के लंबवत।
यह अभिलंब हो गया ओ एन, और यह अभिलंब चुंबकीय क्षेत्र की दिशा से कितना कोण बनाता है, थीटा कोण बनाता है। यहाँ ध्यान रहे कि यह जो लंब है ओ एन अभिलंब, यह इस बंद तल के पृष्ठ के लंबवत है। इस बंद तल, इस बंद पृष्ठ, इस बंद तल जिसका एरिया क्षेत्रफल ए है तो उसके, उसके लंबवत है। यहाँ तो सरफेस ए है, सरफेस एस है, मान लिया कि सरफेस कोई बंद सरफेस एस है तो उसका एरिया ए है, तो इसके इस बंद तल के पृष्ठ के लंबवत ये अभिलंब डाला गया है, न कि चुंबकीय क्षेत्र बी के लंबवत। बी क्या है, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा है, ये चुंबकीय क्षेत्र की दिशा है। तो इस दिशा में इस अभिलंब मतलब बंद तल के पृष्ठ के लंबवत बाहर की ओर ओ एन दिशा में अभिलंब डाला गया, जो कि चुंबकीय क्षेत्र बी की दिशा से कितना कोण बनाता है, थीटा। तो यहाँ पर सूत्र में हमने चुंबकीय फ्लक्स का सूत्र phi B equal to B vector B सदिश डॉट ए सदिश B vector dot A vector, मतलब चुंबकीय क्षेत्र बी सदिश तथा क्षेत्र सदिश ए वेक्टर के बीच अदिश गुणन है, और अदिश गुणन का सूत्र से इसे व्यक्त किया जा सकता है मॉड बी, बी का मापांक ए का मापांक तथा दोनों के बीच का कोण, मतलब बी वेक्टर चुंबकीय क्षेत्र तथा चुंबकीय क्षेत्र तथा इस क्षेत्रफल, इस बंद तल के क्षेत्रफल पर ए पर डाला गया अभिलंब की दिशा में क्या होगा, क्षेत्र सदिश होगा, जो कि इस बंद तल के पृष्ठ के लंबवत है, न कि चुंबकीय क्षेत्र बी के लंबवत। अगर ए वेक्टर चुंबकीय क्षेत्र बी के लंबवत हो गया तो यहाँ कॉस नाइन्टी जीरो हो जाएगा, तो उस बंद तल से निर्गत होने वाला चुंबकीय फ्लक्स, गुजरने वाला चुंबकीय फ्लक्स शून्य हो जाएगा वैसी स्थिति में। तो यहाँ phi B equal to B vector dot A vector चुंबकीय फ्लक्स का सूत्र हो गया बी ए कॉस थीटा, और यहाँ पर क्षेत्र सदिश ए वेक्टर को दिखाया गया है जो कि इस बंद तल के पृष्ठ के लंबवत बाहर की ओर ओ एन दिशा में है, जो कि चुंबकीय क्षेत्र बी की दिशा से कितना कोण बनाता है, थीटा कोण बनाता है। तो यही सूत्र हो गया phi B equal to B A cos theta. अब फ्लक्स धनात्मक भी हो सकता है और ऋणात्मक भी हो सकता है। फ्लक्स धनात्मक तब होगा जब ये क्षेत्र सदिश, क्षेत्र सदिश ए वेक्टर मतलब इस बंद तल के क्षेत्रफल ए पर डाला गया अभिलंब चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में अगर हो तो बी वेक्टर और ए वेक्टर के बीच का झुकाव कोण कितना हो जाएगा, थीटा जीरो डिग्री। तो उस सिचुएशन में यहाँ phi B equal to B A cos zero, cos zero one हो गया, तो चुंबकीय फ्लक्स उस स्थिति में धनात्मक हो जाएगा। लेकिन अगर इस बंद तल के क्षेत्र के क्षेत्रफल पर डाला गया क्षेत्रफल के पृष्ठ पर डाला गया अभिलंब अगर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा से के विपरीत हो, मतलब इस दिशा में बाईं ओर हो, माने लेफ्ट साइड में हो, अगर क्षेत्र सदिश बाईं ओर दिशा में हो, अगर क्षेत्र सदिश भी ए वेक्टर बी की दिशा में हो, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में हो, तो बी वेक्टर तथा ए सदिश के बीच का कोण थीटा इक्वल टू शून्य होगा और वैसी स्थिति में चुंबकीय फ्लक्स धनात्मक होगा, उस बंद तल से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स धनात्मक होगा। लेकिन अगर क्षेत्रफल पर डाला गया अभिलंब बी वेक्टर की दिशा से कितना कोण बनाए, बी वेक्टर के क्या हो, जस्ट अपोजिट हो, जैसे कि ये बंद तल है और चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बाईं ओर से दाईं ओर दर्शाई गई है बी वेक्टर, लेकिन इस पर, इसके तल पर, पृष्ठ पर बंद तल के क्षेत्रफल, बंद तल का क्षेत्रफल ए है, तो इसके पृष्ठ पर डाला गया अभिलंब, यदि बंद तल पर डाला गया अभिलंब चुंबकीय क्षेत्र की दिशा के क्या हो, विपरीत हो, मतलब एरिया वेक्टर इधर हो गया, अभिलंब इधर डाले तो एरिया वेक्टर बी वेक्टर के विपरीत हो गया, तो इस स्थिति में फ्लक्स क्या हो जाएगा, फाइव बी इक्वल टू हो जाएगा B A cos one eighty degree. क्योंकि यहाँ पर बी वेक्टर चुंबकीय क्षेत्र तथा क्षेत्र सदिश एक दूसरे के विपरीत है, इससे दोनों के बीच का कोण कितना हो जाएगा, वन एटी डिग्री। अब cos one eighty equal to minus one, तो उस स्थिति में B A into cos one eighty minus one, तो यहाँ पर फ्लक्स माइनस बी ए हो जाएगा। तो यहाँ पर फ्लक्स, चुंबकीय फ्लक्स क्या हो जाएगा, निगेटिव हो जाएगा, ऋणात्मक हो जाएगा। लेकिन जब एरिया क्षेत्र सदिश, मतलब इस क्षेत्रफल ए के तल पर डाला गया अभिलंब चुंबकीय क्षेत्र बी की दिशा में होगा तो थीटा का मान जीरो होगा, और वैसी स्थिति में चुंबकीय फ्लक्स के सूत्र से phi B equal to B A cos zero degree, that is B A plus B A cos zero one हो गया तो प्लस बी ए, तो उसी स्थिति में फ्लक्स धनात्मक होगा। तो फ्लक्स दोनों हो सकता है, ऋणात्मक और धनात्मक। अब इसका सूत्र के बाद इसका एसआई मात्रक, चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक, जो कि वस्तुनिष्ठ प्रश्न के लिए, मल्टीपल चॉइस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए, बहुविकल्पीय वस्तुनिष्ठ प्रश्न के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक, चुंबकीय फ्लक्स का सूत्र है B vector dot A vector. B चुंबकीय क्षेत्र को निरूपित करता है कैपिटल बी सदिश और ए क्षेत्रफल सदिश को। चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक एसआई मात्रक टेस्ला होता है और एरिया का मीटर स्क्वायर, तो टेस्ला मीटर स्क्वायर, लेकिन इसका प्रचलित मात्रक क्या है, वेबर है। तो टेस्ला मीटर स्क्वायर भी एक मात्रक हो सकता है इसका एसआई मात्रक, टेस्ला मीटर स्क्वायर, या इसी को कहा जाता है वेबर, और वेबर का संकेत होता है डब्ल्यू बी। काफ़ी महत्वपूर्ण है वेबर एसआई मात्रक। प्राय सभी बारहवीं बोर्ड की जितने भी परीक्षा, जितने भी स्टेट बोर्ड्स की परीक्षाएं हैं या सीबीएसई बोर्ड की परीक्षा, उसमें इसे पूछा जाता है चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक वेबर, टेस्ला मीटर स्क्वायर या वेबर होता है। अब चुंबकीय फ्लक्स का सीजीएस मात्रक भी होता है जिसे मैक्सवेल कहा जाता है। तो नंबर टू दे करके इसका चुंबकीय फ्लक्स के मात्रक में पहला था टेस्ला, टेस्ला मीटर स्क्वायर जिसे वेबर कहा जाता है, चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक, और दूसरा चुंबकीय फ्लक्स का सीजीएस मात्रक, मतलब सीजीएस पद्धति में मात्रक चुंबकीय फ्लक्स का, इसका सीजीएस मात्रक मैक्सवेल, मैक्सवेल जिसे कैपिटल एम तथा स्मॉल एक्स, कैपिटल एम संकेत हो गया M X, capital M small X संकेत से सूचित किया जाता है, तो मैक्सवेल होता है, एम एक्स संकेत से सूचित किया जाता है। अब वेबर तथा मैक्सवेल में संबंध है, मतलब चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक टेस्ला मीटर स्क्वायर, जिसे प्रायः वेबर कहा जाता है। तो वेबर और मैक्सवेल जो चुंबकीय क्षेत्र का सीजीएस मात्रक है उसमें संबंध है। एक, एक, एक वेबर, और वेबर का संकेत क्या है, W B, W B small होता है। One weber equal to ten to the power eight maxwell, और मैक्सवेल का सिंबल संकेत एम एक्स। अब चुंबकीय फ्लक्स से संबंधित एक अन्य वस्तुनिष्ठ प्रश्न हो सकता है, चुंबकीय फ्लक्स का इस चुंबकीय फ्लक्स का विमीय सूत्र। तो चुंबकीय फ्लक्स संकेत चुंबकीय फ्लक्स का फाई सफिक्स में कैपिटल बी, बी चुंबकीय क्षेत्र का संकेत है और फाई संकेत है चुंबकीय फ्लक्स का। तो चुंबकीय फ्लक्स का विमीय सूत्र हम प्राप्त कर सकते हैं। चुंबकीय फ्लक्स का सूत्र होता है बी इंटू ए, बी ऐसे अदिश गुणन के रूप में B vector dot A vector. तो चुंबकीय क्षेत्र बी का विमीय सूत्र तथा एरिया, एरिया का विमीय सूत्र एल स्क्वायर तथा चुंबकीय क्षेत्र का विमीय सूत्र, चुंबकीय क्षेत्र का विमीय सूत्र M T minus one, M T minus two A minus three A minus one, और क्षेत्रफल का सूत्र हो गया एल का पावर टू। तो दोनों का विमीय सूत्र लिख करके और उसे मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो पावर तो ऐड हो जाएगा। तो इस प्रकार हम चुंबकीय फ्लक्स का विमीय सूत्र प्राप्त कर सकते हैं। तो चुंबकीय क्षेत्र का विमीय सूत्र M T minus two A minus one, A धारा का विमीय संकेत है, विद्युत धारा का। विद्युत धारा का एक दूसरा संकेत भी होता है, आई भी होता है, कैपिटल आई। तो M T minus two A minus one ये चुंबकीय क्षेत्र का संकेत हो गया, चुंबकीय ये क्षेत्र का विमीय सूत्र हो गया। और मल्टीप्लाइड बाई एरिया, एरिया का एल स्क्वायर, तो दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, दोनों के विमीय सूत्र को मल्टीप्लाई कर देंगे तो पावर तो ऐड हो जाता है, तो यह हो जाएगा एम एल का power two T minus two A minus one. तो चुंबकीय फ्लक्स फाई बी का विमीय सूत्र इक्वल्स टू एम एल का power two T minus two A capital A या capital I to the power minus one, यही विमीय सूत्र है। तो इसे भी वस्तुनिष्ठ प्रश्न में पूछा जाता है बोर्ड की, बारहवीं बोर्ड की परीक्षाओं में।
अब विद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना क्या है इसे हम लोग डिस्कस करेंगे, जो कि हेनरी एवं फैराडे के विभिन्न प्रयोगों के निष्कर्षों पर आधारित है। उन प्रयोगों में से एक मुख्य प्रयोग को हम लोग डिस्कस भी करेंगे, जो कि फैराडे का, जो कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना का प्रायोगिक प्रदर्शन भी है। तो फैराडे एवं हेनरी ने बहुत से प्रयोग किए और उनके निष्कर्षों पर आधारित विद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना को परिभाषित किया तथा इससे संबंधित दो नियमों का प्रतिपादन फैराडे ने किया, जिसको इसके बाद के टॉपिक में इसी वीडियो में डिस्कस किया जाएगा। लेकिन पहले विद्युत चुंबकीय प्रेरण क्या है? जब किसी छड़ चुंबक तथा किसी बंद कुंडली या बंद परिपथ के बीच आपेक्षिक गति होती है, यह फैराडे तथा हेनरी के सबसे प्रमुख प्रयोग पर आधारित। तो जब किसी छड़ चुंबक तथा किसी बंद कुंडली के बीच आपेक्षिक गति होती है तो उस कुंडली से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है तथा इसके कारण उस कुंडली उस कुंडली में एक प्रेरित विद्युत वाहक बल या प्रेरित विभवांतर, विद्युत वाहक बल विभवांतर है खुला परिपथ में, तो उस बंद कुंडली में या उस बंद विद्युत परिपथ में प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है, अर्थात प्रेरित विभवांतर उत्पन्न होता है और इस विभवांतर के कारण उस कुंडली में प्रेरित धारा उत्पन्न हो जाती है। इसी घटना को विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहा जाता है। फैराडे तथा हेनरी के प्रयोगों से यह निष्कर्ष प्राप्त होता है कि कोई परिवर्तनशील चुंबकीय क्षेत्र की परिवर्तनशील चुंबकीय क्षेत्र किसी बंद कुंडली में या बंद लूप में प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न करता है, या जिसके कारण उस बंद लूप में, उस बंद परिपथ में प्रेरित धारा उत्पन्न हो जाती है। मतलब परिवर्तनशील चुंबकीय क्षेत्र विद्युत ऊर्जा या विद्युत धारा उत्पन्न करता है। तो यह फराडे तथा हेनरी के प्रयोगों के निष्कर्षों पर आधारित है। तो अब विद्युत चुंबकीय प्रेरण का डिफिनीशन, परिभाषा आप लोग नोट कर लें। जब किसी छड़ चुंबक एवं बंद कुंडली, बंद लूप या बंद कुंडली या बंद बंद विद्युत परिपथ, बंद लूप या बंद कुंडली के बीच आपेक्षिक गति होती है। मतलब बंद कुंडली को स्थिर रख सकते हैं, स्थिर रख करके छड़ चुंबक को गतिशील कराया जा सकता है, या छड़ चुंबक को स्थिर रख करके बंद कुंडली को गतिशील कराया जा सकता है। अर्थात बंद कुंडली तथा छड़ चुंबक के बीच आपेक्षिक गति होनी चाहिए। अगर आपेक्षिक गति नहीं होगी, अगर दोनों को रोक दिया जाए, तो फराडे तथा हेनरी ने यह पाया कि अपने प्रयोगों में कि कोई, मतलब उस बंद लूप में कोई प्रेरित विद्युत वाहक बल या प्रेरित धारा उत्पन्न नहीं हुआ, प्रेरित धारा उत्पन्न नहीं हुई, प्रेरित विद्युत वाहक बल भी उत्पन्न नहीं हुआ। जब दोनों को रोक दिया गया, दोनों में से कोई भी गतिशील है तब तो आपेक्षिक गति हो रही है, लेकिन दोनों को रोक दिया गया तो चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन नहीं होगा, चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन शून्य, प्रेरित विद्युत वाहक बल या प्रेरित धारा भी शून्य, वैसी स्थिति में। तो जब किसी छड़ चुंबक एवं बंद कुंडली या बंद लूप के बीच आपेक्षिक गति, आपेक्षिक गति होती है तो उस कुंडली में चाहे लूप में, उस कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है, या जिसके कारण प्रेरित विद्युत वाहक बल क्या है, विभवांतर है, जिसके कारण अगर विभवांतर आरोपित होगा, जैसे चालक के सिरों के बीच विभवांतर आरोपित होता है तो उसमें धारा बहने लगती है, धारा उत्पन्न होती है। तो उस कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल वी वा बल, शॉर्ट में इसको छोटे रूप में विद्युत वाहक बल को वी वा बल, इंड्यूस्ड इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, अंग्रेजी में विद्युत वाहक बल को इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स कहा जाता है। तो उस कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल या प्रेरित धारा उत्पन्न, प्रेरित धारा उत्पन्न हो जाती है या प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है। अर्थात यहाँ चुंबकीय क्षेत्र, परिवर्तनशील चुंबकीय क्षेत्र, चुंबक को गतिशील कराएंगे तो क्या होगा, परिवर्तनशील चुंबकीय क्षेत्र होगा। परिवर्तनशील चुंबकीय क्षेत्र बंद लूप में विद्युत ऊर्जा या विद्युत धारा उत्पन्न, प्रेरित धारा उत्पन्न करती है। परिवर्तनशील विद्युत क्षेत्र, परिवर्तनशील चुंबकीय क्षेत्र बंद लूप या बंद कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न करता है या प्रेरित धारा उत्पन्न करती है, उत्पन्न होती है। इससे जब विभवांतर उत्पन्न होगा विद्युत वाहक बल तो धारा भी उत्पन्न होगी। तो उस कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल या प्रेरित धारा उत्पन्न हो जाती है। इस घटना को, इस घटना को विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहा जाता है। विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहा जाता है। अब इसे, इस घटना को, विद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना को समझा जा सकता है फैराडे के सबसे प्रमुख प्रयोग के द्वारा, जिसमें कि एक छड़ चुंबक अगर जिसे एसएन द्वारा छड़ चुंबक को यहाँ निरूपित किया गया है, एसएन द्वारा, एस साउथ पोल है दक्षिणी ध्रुव, एन उत्तरी ध्रुव नॉर्थ पोल है। अब ये किसी छड़ चुंबक के नॉर्थ पोल को, अब यहाँ पर हम एक बंद कुंडली है जिसमें कि गैल्वेनोमीटर लगा है। गैल्वेनोमीटर अल्प धारा का मापन करता है। किसी विद्युत परिपथ में गैल्वेनोमीटर अल्प धारा का मापन करता है। इसमें गैल्वेनोमीटर लगा हुआ है। जब इस छड़ चुंबक को के नॉर्थ पोल को, जब इस दंड चुंबक या छड़ चुंबक एसएन के उत्तरी ध्रुव को इस बंद कुंडली के निकट लाते हैं तो फैराडे ने अपने प्रयोग में यह पाया कि बगल वाली कुंडली में, निकट स्थित कुंडली में, जिसमें कोई बैटरी नहीं जुड़ी है, जिसमें कोई बैटरी लगी हुई नहीं है, कोई बैटरी कनेक्टेड नहीं है, फिर भी इसमें धारा उत्पन्न होती है और गैल्वेनोमीटर की सुई में भी क्षेप होता है और इसमें धारा, इसमें धारा उत्पन्न होती है एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, जो कि छड़ चुंबक के उत्तरी ध्रुव को कुंडली के समीप लाने का विरोध करता है, चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन का विरोध करता है। ये प्रेरित धारा की दिशा दक्षिण, प्रेरित धारा की दिशा बायावर्त हो जाती है एंटी क्लॉकवाइज, जो कि छड़ चुंबक के उत्तरी ध्रुव को इस कुंडली के नज़दीक, बंद कुंडली के नज़दीक लाने का विरोध करती है। मतलब प्रेरित धारा की दिशा विरोधी स्वभाव की होती है, जो कि लेंज का नियम से प्राप्त होता है। इसके बाद के टॉपिक में अगले वीडियोज में हम लोग लेंज के नियम के बारे में भी डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो प्रेरित धारा की दिशा, इसमें प्रेरित धारा बहने लगी और गैल्वेनोमीटर में कैसे पता चला कि प्रेरित धारा उत्पन्न थी इसमें बहने लगी इस बंद कुंडली में, तो छड़ चुंबक के उत्तरी ध्रुव को नज़दीक लाने से चुंबकीय फ्लक्स में बढ़ोतरी हुई, वृद्धि हुई इस कुंडली से संबंध, और उसके कारण चुंबकीय फ्लक्स में वृद्धि होने से इस कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो गया और प्रेरित विद्युत वाहक बल का मतलब विभवांतर उत्पन्न हो गया। जब विभवांतर उत्पन्न हुआ होगा तो धारा भी उत्पन्न करेगी, तो धारा भी उत्पन्न होगा उसके कारण, तो उसके कारण प्रेरित धारा उत्पन्न हो गई प्रेरित विद्युत वाहक बल के कारण। और गैल्वेनोमीटर इसमें कुंडली में लगे गैल्वेनोमीटर में विक्षेप हुआ और इसमें धारा एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में बहने लगी, जो कि जो कि चुंबकीय फ्लक्स में छड़ चुंबक के उत्तरी ध्रुव को कुंडली के नज़दीक लाने से चुंबकीय फ्लक्स में जो वृद्धि हुआ, परिवर्तन हुआ, परिवर्तन वृद्धि के रूप में है, इंक्रीज के रूप में है, उसका विरोध कर रहा है। इसके कारण ये विरोधी स्वभाव है इसका प्रेरित धारा का, जो कि कुंडली में उत्पन्न हो रहा है एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। ये विरोधी प्रेरित धारा की दिशा है, प्रेरित धारा की दिशा विरोधी स्वभाव की, मतलब कुंडली से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स में वृद्धि का अपोज करेगा। तो इस प्रकार एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में प्रेरित धारा बहने लगी, प्रेरित धारा एंटी क्लॉकवाइज दिशा में बहने लगी, जिसे एरो द्वारा दर्शाया गया है इस बंद कुंडली में। तो यह फराडे का पहला सबसे महत्वपूर्ण प्रयोग है, जिसके आधार पर हमने विद्युत चुंबकीय प्रेरण को भी डिफाइन किया। ऐसा नहीं है कि केवल छड़ चुंबक और बंद कुंडली के बीच आपेक्षिक गति होने से ही प्रेरित विद्युत वाहक उत्पन्न होगा। अगर कोई अगर कोई प्राथमिक कुंडली है जिससे होकर धारा में परिवर्तन किया जा रहा है, चुंबक की जगह पर अगर कोई प्राथमिक कुंडली है जिसमें कि बैटरी लगा हुआ है, बैटरी की रियोस्टेट इत्यादि लगा हुआ है, धारा दिक परिवर्तक, तो उस स्थिति में उस उस अगर प्राथमिक कुंडली को भी अगर निकट स्थित दूसरी कुंडली जिसमें कि केवल गैल्वेनोमीटर लगा हो उसके नज़दीक लाएंगे या दूर ले जाएंगे तो पर भी यह घटना होगी, विद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना होगी। तो तो पर भी उस बंद कुंडली में, द्वितीय कुंडली में, निकट स्थित दूसरी कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है और जिसके उसके कारण उस कुंडली में प्रेरित धारा भी बहने लगती है, जो कि विरोधी स्वभाव का विपरीत दिशा में, मतलब चुंबकीय फ्लक्स में वृद्धि का। अगर कुंडली को बंद, ये प्राथमिक कुंडली को निकट लाएंगे तो उसको ला, निकट लाने का विरोध करेगा, और कुंडली को दूर ले जाएंगे तो उसको दूर ले जाने का विरोध करेगा, तब धारा की दिशा भी बदल जाएगी, प्रेरित धारा की दिशा वैसी स्थिति में। तो कोई ज़रूरी नहीं कि छड़ चुंबक और कुंडली के बीच में ही आपेक्षिक गति हो, दो कुंडलियों के बीच में भी आपेक्षिक गति हो सकती है। उसमें एक प्राथमिक कुंडली होगा और दूसरा द्वितीय कुंडली होगा। और यह फराडे और हेनरी का दूसरा प्रयोग है, लेकिन पहला प्रयोग सबसे महत्वपूर्ण है, जिस आधार जिसके आधार पर हमने विद्युत चुंबकीय प्रेरण की परिभाषा को भी लिखा। तो ये नॉर्थ पोल को नज़दीक लाने पर यह स्थिति हो गई, प्रेरित धारा उत्पन्न हुई बगल वाली कुंडली में। अब अगर नॉर्थ पोल को चित्र दो में, इसी से संबंधित चित्र दूसरा चित्र में अगर चित्र दो अगर मान लें या चित्र वन है या उसको चित्र वन बी, तो वैसी स्थिति में भी, मतलब जब नॉर्थ पोल को छड़ चुंबक के उत्तरी ध्रुव को बंद कुंडली से दूर ले जाएंगे तो उस स्थिति में निकट स्थित कुंडली से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स में चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या में कमी होगी। जब नॉर्थ पोल को दूर ले जाएंगे तो चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की कमी होगी, इसलिए कि चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ किसी दंड चुंबक या छड़ चुंबक के उत्तरी ध्रुव से उत्पन्न होकर दक्षिणी ध्रुव में प्रवेश करती हैं। तो उस स्थिति में जब छड़ चुंबक के उत्तरी ध्रुव को कुंडली से बंद कुंडली से दूर ले जाएंगे तो बंद कुंडली से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स में फिर से एक बार परिवर्तन होगा, परिवर्तन कमी के रूप में होगा और उसके कारण फिर से एक कुंडली में लगे गैल्वेनोमीटर जी में विक्षेप उत्पन्न होगा, जिसमें जो कि विक्षेप उत्पन्न होगा और तथा गैल्वेनोमीटर की सुई का विक्षेप पहली की स्थिति, पहली स्थिति में जो सुई का विक्षेप है उसके विपरीत दिशा में होगा, उसके विपरीत दिशा में होगा। और इस प्रकार स्पष्ट है कि फिर से इस बंद कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न हुआ और उसके कारण प्रेरित धारा उत्पन्न हुई, जो कि अब छड़ चुंबक के उत्तरी ध्रुव को इस कुंडली से दूर ले जाने का ही विरोध करेगी, उसके विरोधी स्वभाव जो कि लेंज का नियम है। तो और प्रेरित धारा की दिशा अब क्या हो जाएगी? अब प्रेरित धारा की दिशा बंद कुंडली में क्लॉकवाइज दिशा में हो जाएगी, माने दक्षिणावर्त दिशा में हो जाएगी, ताकि छड़ चुंबक के उत्तरी ध्रुव को दूर ले जाने का, कुंडली से दूर ले जाने का विरोध कर सके। तो अब प्रेरित धारा की दिशा इधर हो जाएगी क्लॉकवाइज दिशा में, ये प्रेरित धारा की दिशा है, प्रेरित धारा की दिशा। और ये चित्र दो हो गया। जब छड़ चुंबक को के उत्तरी ध्रुव को किसी बंद कुंडली जिसमें गैल्वेनोमीटर लगा है उससे दूर ले जाया जाता है तो प्रेरित धारा इस स्थिति में क्लॉकवाइज दिशा में, दक्षिणावर्त दिशा में प्रवाहित होगी। तो यह विद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना का एक प्रायोगिक प्रदर्शन है जो कि फैराडे तथा हेनरी का सबसे महत्वपूर्ण प्रयोग पर प्रयोग है। और इसके अलावा जैसा कि मैंने कहा कि बतलाया कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना केवल छड़ चुंबक तथा कुंडली के बीच में, बंद कुंडली के बीच में आपेक्षिक गति ही से नहीं होती है, बल्कि दो कुंडलियों के बीच में, जिसमें कि एक प्राथमिक कुंडली होगी, दूसरा द्वितीय कुंडली होगी, उसके बीच में भी आपेक्षिक गति से ही उत्पन्न होती है। या कोई जरूरी नहीं है कि आपेक्षिक गति दोनों कुंडलियों के बीच में ही हो। एक प्राथमिक कुंडली से अगर धारा में परिवर्तन किया जाए तो उसके निकट स्थित दूसरी कुंडली में उस प्राथमिक कुंडली को स्थिर रखने के बावजूद केवल उस कुंडली से होकर धारा में परिवर्तन करना होगा, तो उसके निकट स्थित दूसरी कुंडली में प्रेरित धारा या प्रेरित धारा उत्पन्न होगी या प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा। प्रेरित विद्युत वाहक बल मतलब प्रेरित विद्युत वाहक बल विभवांतर है, विभवांतर के कारण धारा उत्पन्न होती है। तो इस प्रकार फराडे तथा हेनरी ने बहुत सारे प्रयोग किए विद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना को की व्याख्या के लिए, उसको समझने के लिए, और उनमें से एक सबसे महत्वपूर्ण प्रयोग का यहाँ पर चित्र द्वारा भी प्रदर्शन किया गया और अन्य दो प्रयोग के बारे में भी मैंने मौखिक रूप से उसके बारे में बतलाया। अब इन्हीं फराडे तथा हेनरी के प्रयोगों के निष्कर्ष पर आधारित फराडे ने दो नियमों का प्रतिपादन किया, जिन्हें फराडे का विद्युत चुंबकीय प्रेरण संबंधी नियम कहा जाता है, जिसे लघुत्तरीय, जो कि महत्वपूर्ण है, लघुत्तरीय प्रश्न दो अंक के प्रश्न के लिए विभिन्न बोर्ड परीक्षाओं के लिए।
अब फराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम, जो कि एक महत्वपूर्ण टॉपिक है परीक्षा के दृष्टिकोण से, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, जिसे बारहवीं बोर्ड की परीक्षाओं में लघु उत्तरीय प्रश्न, दो अंक का प्रश्न के रूप में पूछा जाता है। फराडे ने जोसेफ हेनरी के साथ विद्युत चुंबकीय प्रेरण संबंधी प्रयोगों के आधार, प्रयोगों के निष्कर्षों के आधार के आधार पर दो नियमों का प्रतिपादन किया, जिन्हें विद्युत चुंबकीय प्रेरण के, जिन्हें फराडे का विद्युत चुंबकीय प्रेरण का नियम कहा जाता है। अब इसमें पहला नियम है नंबर वन, कि जब किसी बंद परिपथ या किसी बंद कुंडली से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स में समय के साथ परिवर्तन होता है तो उस बंद कुंडली में या उस बंद परिपथ में प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है, जिसके कारण उस कुंडली में प्रेरित धारा बहने लगती है तथा यह प्रेरित विद्युत वाहक बल उस कुंडली में तब तक उपस्थित रहता है जब तक उस कुंडली से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है। अर्थात जब तक आपेक्षिक गति छड़ चुंबक तथा कुंडली के बीच में होगी या किसी धारावाही कुंडली तथा निकट स्थित दूसरी कुंडली के बीच में आपेक्षिक गति होगी, तो जब तक आपेक्षिक गति होती रहेगी तब तक चुंबकीय फ्लक्स, कुंडली से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता रहेगा तथा उस कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल उपस्थित रहेगा। जैसे ही आपेक्षिक गति को रोक दिया जाए, मतलब छड़ चुंबक तथा कुंडली दोनों में से किसी का मोशन ना हो, किसी की गति ना हो, दोनों को, दोनों में से दोनों को रोक दिया जाए, मतलब बंद कुंडली तथा छड़ चुंबक दोनों को रोक दिया जाए तो आपेक्षिक गति बंद हो जाएगी। जब आपेक्षिक गति बंद हो गई तो हो जाएगी तो उस स्थिति में कुंडली से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन भी नहीं होगा। तो प्रेरित विद्युत कुंडली से कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होने के लिए उस कुंडली से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन का होना जरूरी है। और जब चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होगा कुंडली से संबद्ध तो उसमें प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा और प्रेरित विद्युत वाहक बल मतलब प्रेरित विभवांतर उत्पन्न होगा, विभवांतर उत्पन्न होगा और विभवांतर के कारण उस कुंडली से होकर प्रेरित धारा बहने लगेगी।
और प्रेरित धारा या प्रेरित विद्युत वाहक बल तब तक उस कुंडली में उपस्थित होगा जब तक कि कुंडली से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होगा। तो इस नियम, पहले नियम को, फराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण का पहला नियम को आप लोग नोट कर लें। जब किसी बंद कुंडली एवं से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स में चुंबकीय फ्लक्स में समय के साथ परिवर्तन होता है, समय के साथ परिवर्तन होता है, तो उस बंद कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है, जिसके कारण उस कुंडली में प्रेरित धारा बहने लगती है। तो जब किसी बंद कुंडली से संबद्ध जब किसी बंद कुंडली से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स में समय के साथ परिवर्तन होता है तो उस तो उस बंद कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है तथा प्रेरित विद्युत वाहक बल तब तक उपस्थित होता है रहता है जब तक कि उस कुंडली से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है। तो उस बंद कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है तथा यह तब तक उपस्थित रहता है जब तक कि प्रेरित विद्युत वाहक बल कुंडली में तब तक उपस्थित रहता है जब तक कि चुंबकीय फ्लक्स में बंद कुंडली से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है। तो उस बंद कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है जो तब तक कुंडली में उपस्थित होता है रहता है तब तक कुंडली में उपस्थित रहता है जब तक कुंडली से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता रहता है, जब तक उस कुंडली से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है। चुंबकीय फ्लक्स जैसे ही चुंबकीय फ्लक्स में कुंडली से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होना बंद हो जाएगा, मतलब आपेक्षिक गति छड़ चुंबक तथा कुंडली के बीच में रुक जाएगी, तो ऐसी स्थिति में चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन शून्य हो जाएगा, चुंबकीय फ्लक्स में कोई परिवर्तन नहीं होगा और उस स्थिति में प्रेरित विद्युत वाहक बल भी प्रेरित विद्युत वाहक बल भी शून्य हो जाएगा और प्रेरित धारा भी उसमें नहीं बहेगी। जब तक चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है तब तक उस कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल उपस्थित रहता है। तो इसे फराडे का फराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण का पहला नियम कहा जाता है। अब दूसरा नियम फराडे का गणितीय रूप में है।
दूसरा नियम फराडे का, किसी कुंडली से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन के कारण उत्पन्न, जब कुंडली से संबद्ध, पहला नियम क्या कहता है कि जब कुंडली से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है तो उसमें प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है। तो किसी कुंडली में चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन के कारण उत्पन्न प्रेरित विद्युत वाहक बल उस कुंडली से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन के, चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन की दर के समानुपाती होता है। तो दूसरा नियम को आप लोग नोट करें, किसी बंद कुंडली या बंद परिपथ से में उत्पन्न, किसके कारण उत्पन्न होगा? चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन के कारण प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा। किसी बंद कुंडली में उत्पन्न प्रेरित विद्युत वाहक बल जो कि उस बंद कुंडली से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन के कारण उत्पन्न होता है। तो किसी बंद कुंडली में उत्पन्न प्रेरित विद्युत वाहक बल, विद्युत वाहक बल का मान, विद्युत वाहक बल को स्मॉल ई संकेत या कैपिटल ई, स्मॉल ई, छोटा ई तथा या बड़ा ई संकेत से सूचित किया जा सकता है। तो किसी बंद कुंडली में उत्पन्न प्रेरित विद्युत वाहक बल उस कुंडली से संबद्ध, उस कुंडली से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन की दर, मतलब d phi by d t, d phi चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन है, डी टी समय अंतराल है। यदि टी वन समय पर चुंबकीय फ्लक्स फाई वन माना जाए और टी टू समय पर चुंबकीय फ्लक्स फाई टू हो जाए तो चुंबकीय फ्लक्स के परिवर्तन की दर हो जाएगा phi two minus phi one तथा समय अंतराल T two minus T one, दोनों का अनुपात हो गया चुंबकीय फ्लक्स परिवर्तन की दर। उस कुंडली में चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन की दर, उस कुंडली में चुंबकीय फ्लक्स परिवर्तन की दर, जिसे गणितीय रूप में d phi by d t के द्वारा लिखा जा सकता है। डी फाई क्या है? परिवर्तित चुंबकीय फ्लक्स माइनस प्रारंभिक चुंबकीय flux phi two minus phi one, और डी टी क्या है? समय अंतराल T two minus T one. अगर टी वन टाइम पर चुंबकीय फ्लक्स प्रारंभिक था फाई वन और टी टू समय में, टी टू समय पर चुंबकीय फ्लक्स परिवर्तित होकर फाई टू हो गया, तो चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन हो गया phi two minus phi one, उसको डी फाई संकेत से सूचित करेंगे डी फाई द्वारा, तथा समय अंतराल T two minus T one उसको डी टी संकेत द्वारा सूचित करेंगे। तो d phi by d t चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन की दर है। तो किसी बंद कुंडली में उत्पन्न प्रेरित विद्युत वाहक बल, जिसका स्मॉल ई से इसे सूचित किया गया है, उस कुंडली में चुंबकीय फ्लक्स परिवर्तन की दर, उस कुंडली से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन की दर, चुंबकीय फ्लक्स परिवर्तन की दर, उस कुंडली से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स परिवर्तन की दर, उस कुंडली से संबद्ध, संबद्ध माने उससे जुड़ा हुआ, लिंक्ड, संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स परिवर्तन की दर, परिवर्तन, चुंबकीय फ्लक्स परिवर्तन की दर, जिसे हम d phi by d t द्वारा व्यक्त करेंगे। D phi by d t द्वारा चुंबकीय फ्लक्स परिवर्तन की दर के सीधे समानुपाती, मतलब समानुपाती होता है।
साथ ही कुंडली में उत्पन्न प्रेरित विद्युत वाहक बल उस कुंडली में लपेटों की संख्या, उस कुंडली में तार के फेरों की संख्या के भी समानुपाती होता है। तो प्रत्येक फेरे के लिए चुंबकीय फ्लक्स में संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन की दर कितना है? एक फेरा के लिए D phi by D T, तो एन फेरे के लिए कितना हो जाएगा? एन लपेटा अगर है, एन फेरे हैं उस कुंडली में, तो N into D phi by D T. किसी बंद कुंडली में अगर एन फेरे उपस्थित हैं तो एन फेरे से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स परिवर्तन की दर N into D phi by D T हो जाएगा। तो किसी बंद कुंडली में उत्पन्न प्रेरित विद्युत वाहक बल जिसका संकेत स्मॉल ई है, उस कुंडली से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन की दर D phi by D T के समानुपाती होता है। और इसे फराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण का <coughs> सॉरी इसे फराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण का दूसरा नियम कहा जाता है और इसे गणितीय रूप में व्यक्त किया जा सकता है। जैसा कि मैंने पहले भी बतलाया कि फराडे का दूसरा नियम को गणितीय रूप में व्यक्त किया जा सकता है, अर्थात ई समानुपाती होगा D phi by D T, D phi by D T, यहाँ डी फाई चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन है और डी टी समयांतराल है, तो चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन की दर D phi by D T. और इसमें एक माइनस साइन लगाना होगा। माइनस साइन ये बतलाता है कि प्रेरित विद्युत वाहक बल कुंडली में उत्पन्न प्रेरित विद्युत वाहक बल का स्वभाव विरोधी है, अर्थात वह चुंबकीय फ्लक्स में कुंडली से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन का विरोध करता है। तो उस विरोधी स्वभाव के चलते, प्रेरित विद्युत वाहक बल के विरोधी स्वभाव के चलते यहाँ पर माइनस साइन एक दिया गया है, जो कि बतलाता है कि कुंडली में उत्पन्न प्रेरित विद्युत वाहक बल उससे संबद्ध, उस कुंडली से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन की दर का क्या करता है, विरोध करता है। इसलिए यहाँ पर माइनस साइन। तो फराडे के नियम में ई समानुपाती E varies as minus D phi by D T, और यह निगेटिव साइन लेंज का नियम से प्राप्त होता है, जिसे हम लोग अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो ई समानुपाती minus D phi by D T, और इसको लिख सकते हैं समानुपाती चिन्ह को हटाने के लिए एक नियतांक देकर के इसे बराबर समीकरण के रूप में लिख सकते हैं, E is equal to minus K D phi by D T. और ये फराडे का दूसरा नियम का, विद्युत चुंबकीय प्रेरण के दूसरा नियम का गणितीय रूप है। एसआई पद्धति में के का मान वन लेने पर, एसआई पद्धति में एसआई पद्धति में के is equal to one अगर लिया जाए, के का मान वन, यहाँ के एक समानुपाती नियतांक है, तो के is equal to one, इसलिए E is equal to minus D phi by D T, minus D phi upon D T. और यह फराडे का दूसरा नियम का गणितीय रूप है। यहाँ स्मॉल ई कुंडली में उत्पन्न प्रेरित विद्युत वाहक बल है और D phi by D T चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन की दर है। माइनस साइन इसलिए दिया गया लिया गया यहाँ पर कि कुंडली में उत्पन्न प्रेरित विद्युत वाहक वाहक बल विरोधी स्वभाव का है, वह चुंबकीय फ्लक्स कुंडली से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन का विरोध करता है। तो यह फराडे के दूसरा नियम का गणितीय रूप E is equal to minus D phi by D T. इस पर संबंधित न्यूमेरिकल्स आंकिक प्रश्न भी हैं, एनसीईआरटी बुक में भी है, उसे सॉल्व किया जाएगा अगले वीडियो में।
तो यह फराडे का फराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण का दूसरा नियम है। तो इस प्रकार फराडे के दोनों नियमों का को हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कस किया और फराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम के साथ ही यह वीडियो समाप्त होता है। यदि यह वीडियो आप सभी को पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, दूसरों से शेयर करें तथा सब्सक्राइब करना भी न भूलें अगर अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, या अपने नज़दीकियों को, अपने परिचितों को, अपने सहपाठियों को भी इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए प्रेरित करें या सलाह दें। Thank you very much.